हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का drawing with manish में। मैं आपके लिए आज एक और वैल्यूबल वीडियो लेके आया हूँ drawing की। तो ये जो drawing आप देख रहे हैं, देखने में बिल्कुल इजी लग रही होगी, लेकिन मैं आपको इससे बहुत कुछ बताने वाला हूँ। इसमें आप सीखने वाले हैं first angle projection and third angle projection का। अगर आपको सिंबल नहीं भी दे रखा हो तो आप कैसे पहचानेंगे, कैसे आपको पता चलेगा। इसका front view, side view, top view अलग अलग देखेंगे भाई, किस तरह से कौन से एंगल ऑफ प्रोजेक्शन में किस तरह से शो होता है, ठीक है। तो ज़्यादा देरी न करते हुए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसका थ्री डी व्यू देख लीजिए आप अच्छे से। यहाँ पे आपको समझ आ गया होगा, सिंपल सा drawing है, ठीक है। इसका I S O view देखते हैं भाई। I S O view में थ्री डी में कुछ इस तरह का दिखाई देगा। ये जो डिस्टेंस आप देख रहे हैं, यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस है थर्टी एम एम, यहाँ से यहाँ तक की थर्टी एम एम, यहाँ से यहाँ तक की थर्टी एम एम। ये थर्टी थर्टी एम एम के सारे ब्लॉक है, थर्टी बाई थर्टी थर्टी, सारा कुछ थर्टी थर्टी थर्टी, ठीक है। और इसमें सारे मतलब ये कुछ ही डायमेंशन दे रखी है, इससे क्लियर हो जा रहा है कि ये सारे के सारे इक्वल हैं। सभी में जो डिस्टेंस है, ये जो आप देख रहे हैं, ये यहाँ से यहाँ थर्टी, यहाँ से यहाँ थर्टी और ये हाइट थर्टी, इधर ये थर्टी, सभी का सब थर्टी है, ठीक है, ओके। अब बात करें भाई, इसमें आपको सीखने को क्या मिलने वाला है। यहाँ पे देखिए, इसका फ्रंट व्यू किधर से देखेंगे, ये एक्स आप देख रहे हो, मतलब इस साइड से इसका फ्रंट व्यू बनेगा, चाहे फर्स्ट angle projection हो चाहे third angle projection हो। इधर से आप देख रहे हैं तो इसका फ्रंट व्यू देखते हैं। फ्रंट व्यू में आपको क्या दिखाई देगा, ये लीजिए, ये फ्रंट व्यू है भाई। अब अगर आपको सिर्फ ये एक व्यू दे रखा हो और आपको बोले कि बताओ भाई ये third angle projection में या फर्स्ट angle projection में, आप नहीं बता पाओगे भाई। आप क्या, मैं भी नहीं बता पाऊँगा, कोई भी नहीं बता पाएगा, क्योंकि जब आपके पास कंप्लीट drawing होती है तब ही आप डिफाइन कर पाओगे कि ये कौन से एंगल ऑफ प्रोजेक्शन में है, वो आपको आगे पता चल जाएगा अभी, ठीक है। यहाँ पे देखिए फ्रंट व्यू में क्या दे रखा है भाई, ये थर्टी है, ये थर्टी है और ये टोटल इसकी जो विड्थ हो गई वो नाइन्टी। कैसे, ये थर्टी का, ये थर्टी का, ये थर्टी का, तीस साठ और नब्बे, ठीक है। ये पता चल गया फ्रंट व्यू में। साइड व्यू भी कुछ इसी तरह का इसका सेम, और टॉप व्यू भी इसी तरह का, क्योंकि ये चारों तरफ से सेम है, ठीक है, नाइन्टी बाई नाइन्टी का। अब भाई इसमें first angle projection and third angle projection में कैसे अंतर पता चलेगा। लो भाई फर्स्ट angle projection करते हैं सबसे पहले। अब फर्स्ट angle projection और third angle projection को डिटेल में जानने के लिए वीडियो देख लो भाई, उसका लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, knowledgetv पे वो वीडियो है अपने ही चैनल पे, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, देखो और सीखो। उसके बाद में यहाँ पे आना भाई, ज़्यादा मज़ा आएगा। अब देखिए फर्स्ट angle projection में एक्चुअल में क्या होता है, जिधर हम देखते हैं उधर हमारा जॉब रखा रहता है। मान लो व्यूवर यहाँ पे है, जैसे कि अपन आते हैं फ्रंट व्यू में, आईएसओ व्यू में, आपका जो हमारा व्यूअर है, मतलब हम हैं जहाँ से यहाँ खड़े होके अगर देख रहे हैं तो जो प्रोजेक्शन बनेगा ना वो हमारे और जॉब के पीछे बनेगा। मतलब यहाँ पे आपका जॉब रखा है, प्रोजेक्शन बनेगा इस साइड में फ्रंट का। देखिए फर्स्ट angle projection में जैसे फ्रंट व्यू है, यहाँ पे शो कर दिया कि भाई फ्रंट व्यू है। फ्रंट व्यू में तो पता नहीं चल रहा है, लेकिन जैसे टॉप व्यू देखोगे आप, अब टॉप व्यू किधर से देखोगे, जैसे ड्राइंग में आपको टू में दिखा रखा है भाई ये फ्रंट व्यू है, इसके टॉप से देखो आप, खुद को ये सोचो कि मैं इसके टॉप में खड़ा हूँ, और यहाँ से देखोगे तो किस साइड प्रोजेक्शन बनना चाहिए फर्स्ट एंगल में, इसके नीचे की तरफ बनना चाहिए, जॉब आना चाहिए बीच में, ठीक है। ऐसे ही अगर इसके राइट साइड में यहाँ खड़े होकर देखेंगे तो प्रोजेक्शन कहाँ बनना चाहिए, इसके पीछे बनना चाहिए। फर्स्ट एंगल में यही होता है ना हमारा प्लेन ऑफ प्रोजेक्शन, पीछे की तरफ होता है जॉब के, वहीं third angle projection में इसका उल्टा हो जाता है। अभी लीजिए third angle projection कर देते हैं। third angle projection में आप देख सकते हैं फ्रंट व्यू, टॉप व्यू की बात करूँ, अगर इसके टॉप में आप खड़े हो जाते हैं तो यहीं देखिए, अगर आप यहाँ खड़े हैं और यहाँ से देख रहे हैं तो प्रोजेक्शन आपके और जॉब के बीच में बन रहा है, मतलब प्लेन ऑफ प्रोजेक्शन बीच में रहता है। सेम वैसे ही राइट साइड व्यू, अगर आप यहाँ खड़े होकर देखते हैं तो आपको राइट साइड व्यू राइट में ही मिलेगा। तो ये भाई मोटा मोटा अंतर है, सीधा सा, इसमें कोई कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। बिना सिंबल के भी आप, बिना सिंबल के भी आपको पता चल जाएगा कि ये कौन से एंगल ऑफ प्रोजेक्शन में है, ठीक है। तो दोस्तों अगर वीडियो वैल्यूबल लगी हो ना तो अभी वीडियो को लाइक करो और साथ ही साथ सब्सक्राइब करो drawing with manish को और भाई को सपोर्ट करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.